हेलो दोस्तों आज हम नेक डिजाइन की कटिंग करेंगे तो मैंने इसमें सोल्डर रख रहा है 6 इंच पर हम इसमें आर्म होल्ड का निसान लगाएंगे और इसका हम इस तरह से बॉक्स बना देंगे बॉक्स बनाने के बाद इसे रांड से देते हैं मैंने इसे गोल कर दिया अब हम चेस्ट पर निसान लगाएंगे तो मैंने इसमें छे इंच पर लगाया है जो था इससा अब कमर लिए इसमें साड़े पांच और हिप रखे इसमें साथ इंच अब इन दोनों इन तीनों पॉइंट को हम इस तरह से मिला देंगे मिलाने के बाद अब मेरे पास इतना यहां पर बस नहीं रहा है अखवार तो मैं इसी में एड़ेस्ट कर लूँगी इस तरह से तो यह हमारा कम्प्लीट हो गया आप हम गले पर चलते हैं तो गले की चोड़ाई मैंने इसमें द्धाई इंच रखिए और लैंथ इसकी मैंने पांच इंच रखिए और इसका हम इस तरह से बॉक्स बना देंगे बॉक्स बनाने के बाद आप कोई इसमें कोई भी सेव दे सकते हैं पर मैं इसमें गोल्ड सेव दे रही हूं इस तरह से यहां से लाएंगे इस तरह से गोल्ड सेव देंगे गोल्ड सेव देने के बाद हम इसे इस तरह से इसमें डिजाइन डालेंगे तो हम पहले सोल्डर को डाउन करेंगे मैंने करें इसमें करा नहीं था तो अब करेंगे तो इस तरह से हमारे ड्राफिंग हो गई अब इसी पर हम कटिंग करेंगे इस तरह से इस डिजाइन को आप जरूर बनाना इसमें बहुत सुनर लग रहा है डिजाइन बनने के बाद तो हमारे ड्राइन इस तरह से बनकर त्यार हुआ है यह हमारा गले का सेफ है जो मैंने अभी काटा इसे और यहां पर हमें फैंसी बटन लगानी है पूरे राउंड में दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती तो जार जार सस्क्राइब करना लाइक करना सेयर करना प्लीज यहां पर हम चात्र इस तरह से बटन लगाएंगे फैंसी तो बहुत ही सुन्दर गला बनकर आएगा हमारा पहल तो हम क्या करेंगे जैसा हमने हमारा यह गला कटा हुआ है दिजाइन वैसी हमें इसमें पट्टी जोइन करनी है और इसे अंदर तरफ फोल्ड कर देंगे तो हमारा जैसा हमने काटा वैसी हमारा से बनकर त्यार हो जाएगा फिर इसके बाद हम फैंसी बटन लगाएंगे इस तरह से पूरे राउंड में जूँआ इस तरह से मेरा डिजाइन बनकर त्यार हुआ है दोस्तों दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक, सेर और सस्क्राइब करें